हाय दोस्त, क्या हालचाल। आज हम बात करने वाले अपने मोबाइल का Caller screen kaise change kare, Caller screen पर फ़ोटो कैसे लगाएँ और Caller screen का जो रिसीव बटन होता है उसको चेंज कैसे करें। देखो, हमारा मोबाइल सस्ता वाला होता है, हम बहुत महंगा मोबाइल तो लेते नहीं, ठीक। हम मान लो आईफोन हमारे पास नहीं है, लेकिन हम चाहें ना तो आईफोन वाला Caller screen अपने मोबाइल में लगा सकते हैं, देखने में बहुत झक्कास लगेगा, ठीक। और बहुत सिंपल तरीका बताऊंगा, आप चाहो तो अपना फ़ोटो भी लगा दो, किसी का फ़ोन आएगा तो आपका फ़ोटो भी दिखाई देगा और आईफोन वाला Caller screen दिखाई देगा। एक तरफ से पकड़ो, एक तरफ खींच दो, फ़ोन उठ जाएगा। और बस अगर मान लो साइड में आप खींचते हो तो फ़ोन कट हो जाएगा, ठीक। आप जिस कंपनी का चाहे उस कंपनी का आईफोन मतलब Caller screen आप अपने मोबाइल में लगा सकते हो। ध्यान से वीडियो को पूरा देखना, ए टू जेड आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। देखो, एप्लीकेशन का क्या नाम है, कैसे डाउनलोड करना है, उसके लिए आपको प्ले स्टोर ओपन करना पड़ेगा। और एप्लीकेशन बहुत धांसू है, बिल्कुल जेन्युइन है, ठीक। तो आप प्ले स्टोर ओपन कर लो, यहाँ पे सर्च बॉक्स पे क्लिक करना, यहाँ लिखना Jolt, J O L T, Jolt आप लिखोगे तो ये एप्लीकेशंस मिलेंगी। इन एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, बस यही एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन ओपन करना है। एप्लीकेशन ओपन करोगे तो इस तरह का इंटरफेस खुलेगा, ठीक। नीचे आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिखाई देगा, गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना। यहाँ अनेबल का ऑप्शन दिखाएगा, अनेबल पे क्लिक करना। और यहाँ पर आपको जॉल्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, जॉल्ट पे क्लिक करना और नीचे सेट एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर देना, ठीक। इतना काम कर लेना। उसके बाद अब यहाँ नीचे आपको तीन ऑप्शन दिखाई देगा, तो सबसे पहले आपको स्टाइल पे क्लिक करना पड़ेगा, स्टाइल पे क्लिक करना। और यहाँ देखो सैमसंग का है, स्वाइप अप वाला है और गूगल का, आईफोन का, टू बटन, एसूस का। मैं आपको दिखा, देखो ये गूगल का जो इस समय आपको दिखाई दे रहा है गूगल का है, ये सैमसंग का है, इस तरह का आएगा। इस पर ये हरे वाले पे क्लिक करोगे फ़ोन उठेगा, इस पर कट जाएगा। और यहाँ स्वाइप अप देखो ऊपर नीचे वाला है, और ये गूगल का, ये वाला देखो गूगल का इस तरह का रहता है। आईफोन वाला इस तरह से रहता है, इधर आप खींचोगे फ़ोन रिसीव हो जाएगा। और नीचे टू बटन है, ये टू बटन, और ये एसूस का है, देख लो। तो आप जो लगाना चाहे उस पर क्लिक करना। तो मैं क्या करता हूँ, आईफोन वाले पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपको बैक आ जाना है, इतना काम करके आपको बैक आ जाना है। ये काम हो गया ना। अब देखो यहाँ पर आईफोन वाला यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब यहाँ बैकग्राउंड का ऑप्शन दिखाई देगा, बैकग्राउंड पे क्लिक करना। और यहाँ नेचर, यहाँ ऐड का ऑप्शन दिखाई देगा, या फिर नीचे आपको इमेज का ऑप्शन दिखाई देगा, इमेज पे क्लिक करना। आप वीडियो पर भी क्लिक कर सकते हो। देखो यहाँ पर आपको वीडियो का भी ऑप्शन दिखाई देता है। तो अगर आप वीडियो लगाना चाहते हो, यानी किसी का फ़ोन आए तो वहाँ पे आपका कोई वीडियो दिखाई दे या फिर आपका फ़ोटो दिखाई दे, तो अगर आप वीडियो पे क्लिक करोगे तो वीडियो लगेगा, फ़ोटो पे क्लिक करोगे तो आपका फ़ोटो लगेगा। तो आप इमेज पे क्लिक करो और यहाँ फ़ोटोज पे क्लिक करो और आप जिस फ़ोटो को लगाना चाहते हो उस फ़ोटो को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, ठीक। तो जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, अब फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद ऊपर आपको सही का निशान दिखाई देगा, सही वाले पे क्लिक करना और ये फ़ोटो सेलेक्ट हो गया। बस आपको बैक आ जाना है और आपको यहाँ नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, नेक्स्ट पे क्लिक करना और यहाँ पे प्लीज़ वेट, अब थोड़ा सा वेट करना। बस हो गया पूरा प्रोसेस कंप्लीट। अब आपको कुछ नहीं करना है। अब मैं इस मोबाइल में फ़ोन करके भी आपको दिखाता हूँ।
अब देखो दोस्तों फ़ोन आ गया ना, यहाँ पर ऊपर नाम भी दिखाई दे रहा है किसका फ़ोन आया। और देखो इस तरह से आप इधर करोगे फ़ोन उठ जाएगा और नीचे डिसमिस का ऑप्शन है, डिसमिस पे क्लिक करोगे फ़ोन कट जाएगा। तो मैं उठा के दिखाता हूँ, उठ गया था ना। इस तरह से आप फ़ोन मतलब अपने मोबाइल में आईफोन वाला, गूगल वाला, एसूस का जो भी बटन लगाना चाहो वो बटन लगा सकते हो और फ़ोटो भी लगा सकते हो। तो मैंने सब कुछ आपको लाइव दिखा दिया। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो लाइक शेयर बस इतना काम कर देना। मिलते हैं ऐसे ही धमाकेदार अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।